नमस्ते, आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। देखते हैं बहुत जल्द आपकी कौन सी wish पूरी होने वाली है, ठीक है। ये जनरल रीडिंग है, सो हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं हो सकती, ठीक है। ओके, तो सबसे पहला कार्ड है कि आपने जो कुछ भी मेहनत की है, जिस भी काम के लिए आप बहुत दिनों से मेहनत कर रहे थे, तो ये आपको उसका रिवॉर्ड अब मिलने जा रहा है। अब आपको पता है कि आप किस काम के लिए मेहनत कर रहे हो, ठीक है। जो भी आप हार्डवर्क कर रहे हो तो ये उसका रिवॉर्ड आपको मिलने जा रहा है और वो इच्छा आपकी पूरी होने जा रही है। कैप्रिकॉन हो सकते हैं आप में से कुछ लोग, ठीक है। और देखते हैं जो भी आएगा मैं आपको बताऊंगी कौन सी इच्छा आपकी पूरी होने जा रही है, आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने जा रही है। इतने सारे नहीं चाहिए हमें। आपके जो भी पर्सनल इशू है वो सॉल्व होने वाले हैं। यहाँ पर ऐसे बहुत लोग हैं कि उनकी लाइफ में बहुत टेंशन है, उनकी पर्सनल लाइफ में, वो रिश्तों को लेकर हो सकता है, फैमिली में कोई इशू हो सकते हैं, झगड़े हो सकते हैं, टेंशन हो सकता है। तो जो भी आपके पर्सनल इशू हैं ये सारे ख़त्म होने वाले हैं। और राशि है कैंसर और यहाँ पर कैप्रिकॉन है। आप में से कुछ लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल पर्सन हो, बहुत सेंसिटिव हो, ठीक है। और कुछ लोग ऐसे भी हैं, अब अगर आप एक लड़का है तो किसी एडिक्शन से घिरे हो तो ये आपका एडिक्शन भी हट सकता है बहुत जल्द, ठीक है। तो बहुत ही खूबसूरत कि आपके जो भी पर्सनल इशू हैं सब खत्म होने वाले हैं। वाह गाइस, यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत कार्ड आया है। वापस यहाँ पर भी कैंसर है, यहाँ पर भी कैंसर है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग इस राशि के हो सकते हैं। आपके लिए मैसेज है, you and your love one are safe. अगर आपको चिंता हो रही है अपने प्यार की, जिससे भी आप प्यार करते हो, उस इंसान की अगर आपको चिंता हो रही थी या उस इंसान की कुछ तबीयत खराब थी या कुछ टेंशन था उस इंसान को, तो ये आपकी wish पूरी होने वाली है। वो इंसान कोई भी हो सकता है, ठीक है, आपका भाई, बहन, mother, father, partner, husband, wife, कोई भी हो सकता है। कि अगर वो किसी मुसीबत में है, अगर वो किसी प्रॉब्लम में है, तो ये आपका टेंशन हटने वाला है, ये आपकी wish पूरी होने वाली है। जो भी आपके दिल के करीब है, उस इंसान को अगर जॉब नहीं लग रही थी, उसकी वजह से आप परेशान थे, कोई भी हो सकता है वो इंसान, तो ये आपकी जो wish है वो कंप्लीट होने जा रही है। आपके सपने पूरे होने जा रहे हैं गाइस। जो भी आपने सपने देख रहे थे और जिसके लिए भी फिर आप हार्डवर्क कर रहे थे, वो आपके सपने पूरे होने जा रहे हैं। और मुझे यहाँ पर बहुत ऐसे दिखाई दे रहे हैं लोग जिनके प्यार में अगर कोई इशू चल रहे थे तो ये प्रॉब्लम ख़त्म होने वाले हैं। उनकी पर्सनल लाइफ में जो भी प्रॉब्लम थे, ठीक है, आपका प्यार आपके पास वापस आ सकता है।
You and your love one are safe. ये बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है और ऊपर से your hard work is paying off. तो ये तीनों के तीनों कार्ड बता रहे कि आपकी कौन सी wish कंप्लीट होने वाली है। जिनको अपना प्यार वापस चाहिए ये उनके लिए भी बहुत ब्यूटीफुल कार्ड है। जिनके सपने पूरे होने का इंतज़ार वो लोग कर रहे हैं ये उनके लिए भी बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है। तो ये आपकी wish पूरी होने जा रही है। ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल कार्ड है कि जो भी टेंशन है वो सारे ख़त्म होने वाले हैं, ठीक है। तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है अब। ओके, अब देखते हैं टैरो से। टैरो से भी हम सिर्फ तीन कार्ड निकालेंगे। कौन सी wish आपकी पूरी होने जा रही है बहुत जल्द, कौन सी wish आपकी पूरी होने जा रही है। तो ये किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है। जो इंसान आपसे प्यार करता है लेकिन आप ही से छुपाता है, ठीक है, तो ये इंसान आपके सामने अपने दिल की बात रखने वाला है। या ऐसे भी हो सकता है कि आप किसी से बहुत प्यार करते थे लेकिन आपके दिल की बात मतलब दिल में ही रखते थे आप, आप बोल नहीं पाते थे उस इंसान से। अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है तो आप बोल पाओगे, ठीक है। ओके, और क्या है, और कौन सी wish पूरी होने जा रही है? प्यार का मामला भी दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ठीक है। दिल से मिलेंगे दिल। ओके, और क्या है? देखो गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप में से कुछ लोग कुछ बिजनेस करना चाहते हो किसी के साथ मिलकर, ठीक है, तो ये आपका काम बनने जा रहा है, ठीक है। अगर आपकी ऐसी wish है कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ या किसी के भी साथ मिलकर बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो तो ये आप कर पाओगे। दूसरी बात मुझे यहाँ पर ऐसे दिखाई दे रही है कि अगर आपके बारे में कोई गॉसिप कर रहे हैं, कोई गलत बातें समाज में फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, जिस काम में आपकी कोई गलती नहीं थी फिर भी आपको टारगेट किया जा रहा है, तो ये बंद होने वाला है, ठीक है। तो आपके जलने वाले, आपके दुश्मन, जो कुछ भी है वो मतलब उनको समझ में आएगा कि नहीं, इसके ऊपर गॉड की ब्लेसिंग है और इससे पंगा नहीं ले सकते, ऐसे कुछ यहाँ पर एनर्जी है, ठीक है। गॉसिप बंद हो जाएगा आपके बारे में, वो डर जाएंगे। ओके, अगर आप में से कुछ लोग मोटिवेशनल स्पीकर बनना चाहते हो तो आप एक स्टेप आगे बढ़ोगे इसमें, ठीक है। कोई टीचर बनना चाहता हो तो ये भी आपकी wish पूरी हो सकती है। अ, ऐसी, ऐसा कोई काम जिसमें वाणी, ठीक है, वाणी का प्रयोग होता हो, ऐसा कोई काम जिसमें वाणी का उपयोग होता हो, बोलने का जो काम होता है, आप उसमें अगर कुछ करना चाहते हो तो ये आपकी wish कंप्लीट होने वाली है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जो मोटिवेशनल स्पीकर बनना चाहते हैं और आप इस काम की तरफ एक कदम और बढ़ोगे, ये आपकी wish कंप्लीट होते हुए दिखाई दे रही है गाइस, ठीक है।
और, और क्या है, एक कार्ड निकालेंगे, ओके। और कौन सी wish पूरी होने जा रही है? वाओ, <laughs> दिस सन। अब देखो दिस सन में तो सब कुछ आ गया, जो कुछ भी खुशी आप चाहते हो अपनी ज़िंदगी में वो आपको मिलने वाली है। किसी का जॉब को लेकर टेंशन है, किसी का रिश्तों को लेकर है, किसी को फाइनेंस को लेकर है, जो कोई भी टेंशन है वो ख़त्म होने वाला है और आप एक खूबसूरत ज़िंदगी की तरफ बढ़ने वाले हो। आपकी लाइफ में खुशियाँ ही खुशियाँ आने वाली है। दिस सन, और यहाँ पर कुछ लोग अगर बेबी के लिए ट्राई कर रहे थे तो ये भी आपकी wish कंप्लीट होते हुए दिखाई दे रही है। फाइनेंस को लेकर हो या गवर्नमेंट जॉब ज़्यादा मुझे दिखाई दे रहा है कि गवर्नमेंट जॉब का जो आप ट्राई कर रहे थे ये का आपका बनता हुआ दिखाई दे रहा, ये wish आपकी कंप्लीट होने जा रही है, ठीक है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है दिस सन। दिस सन में सारी खुशियाँ आ गई, जो भी आप पाना चाहते हो वो दिस सन में आ गया, ठीक है, ठीक है। मेजर अरकाना से एक कार्ड निकालेंगे, कौन सी wish आपकी पूरी होने जा रही है। The hierophant. मुझे यहाँ पर बहुत ऐसे ही लोग दिखाई दे रहे हैं जो कोई वाणी से जो कुछ भी काम होते हैं आप उसमें बहुत ज़्यादा ग्रो करना चाहते हो, टीचर बनना चाहते हो, मोटिवेशनल स्पीकर बनना चाहते हो, गुरु बनना चाहते हो, योग गुरु बनना चाहते हो। बहुत स्पिरिचुअल लोग मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और ये आपकी wish कंप्लीट होगी। अगर फैमिली का support आपको नहीं मिल रहा था तो ये support आपको मिलेगा। और यहाँ पर आपको ऐसा आ, मुझे बहुत ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं कि जो बॉटम में द एम्परर का कार्ड है तो यहाँ पर जो भी लोग गवर्नमेंट जॉब के लिए कोशिश कर रहे थे तो ये आपकी wish कंप्लीट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। भगवान आपको, यूनिवर्स आपको किसी ऐसी पोजीशन पर बिठाने वाले हैं जहाँ पर लोग आपके हाथों के नीचे काम करेंगे, ठीक है। द मैजिशियन, आपको ये मैनिफेस्ट करना है, अफर्मेशन करना है। जो कुछ भी आप पाना चाहते हो उसके लिए अफर्मेशन करो, ठीक है। यह काम आपका ज़रूर ज़रूर बनेगा। लॉ ऑफ अट्रैक्शन को अप्लाई करो, प्रेयर करते रहो। देखो प्रेयर बहुत ज़्यादा काम करती है और आपको प्रेयर करना छोड़ना नहीं है। ये द मैजिशियन का कार्ड बता रहा है कि ये काम आपका होगा, आप अट्रैक्ट कर रहे हो, आप मैनिफेस्ट कर रहे हो उस चीज़ को, उस जो कुछ भी आप पाना चाहते हो, ठीक है। और ऐसे कोई पोजीशन आपको मिल सकती है जो आप बहुत ज़्यादा बड़े ओहदे पर जा सकते हो। अगर कुछ लोग प्रमोशन के लिए ट्राई कर रहे हो तो ये डेफिनेटली प्रमोशन आपका होगा, ठीक है। द एम्परर की एनर्जी बता रही है कि आपके हाथ में पावर आने वाली है, ठीक है। अगर घर में कोई आपकी सुनता नहीं था तो अब सुनने लगेगा, ठीक है। अगर आप एक माता पिता है और बच्चे सुनते नहीं हैं आपकी, तो अब वो बच्चे सुनने लगेंगे आपकी बात, क्योंकि आपके हाथ में पावर आती हुई दिखाई दे रही है। साईं बाबा आपको क्या गाइड करना चाहते हैं? उदी की ताकत है यहाँ पर। साईं बाबा आपसे, जो भी लोग साईं बाबा को मानते हैं, ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है कि मेरे द्वारा दी गई उदी आपके सभी भावनिक तथा शारीरिक व्याधियों को स्वस्थ करेगी। अगर आपके घर में उदी है, ठीक है, उदी पता है ना आपको, जो रक्षा होती है, अगर आपके घर में वो है तो आप उसका प्रयोग करिए, ठीक है। अगर आप, आपकी तबीयत अच्छी नहीं है तो विश्वास के साथ उस उदी को लगाइए माथे पर, आप ठीक हो जाओगे। ऐसा नहीं कि आपको हॉस्पिटल में जाना नहीं है, लेकिन विश्वास के साथ उस उदी को भी लगाना है, ठीक है। ओके, कर्म है। साईं बाबा आपसे कहते हैं कि आपके कर्म ही आपको बहुत आगे लेकर जाने वाले हैं। कर्म कार्य कारण भाव है, सजा नहीं। अगर आपको लगता है कि यार मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है, क्या करूं, लेकिन ये जो आपकी मेहनत है, ये जो आपके कर्म है, वही आपको बहुत आगे लेकर जाने वाले हैं, ठीक है। आज आपको लगता है कि बहुत मुश्किल है, लेकिन ये बहुत आगे जाने वाले हैं, आप बहुत ग्रो करने वाले हो। जीवन की पुस्तक है यहाँ पर। जिंदगी में कुछ बुरे अध्याय हो सकते हैं, मात्र अच्छे अध्याय आना निश्चित है। अब ये मैसेज कितना खूबसूरत है। अगर आपके लाइफ में अभी कुछ टेंशन चल रही हो, कुछ प्रॉब्लम चल रही हो, तो साईं बाबा आपसे क्या कहते हैं कि अच्छे अध्याय आना अभी बाकी है, आपका अच्छा टाइम अभी आया नहीं है, वो आने वाला है, ठीक है। ओके, और क्या है? मुझे ऐसा लगता है कि रिश्तों को लेकर बहुत ज़्यादा यहाँ पर आ रहा है कि आपके रिश्ते मजबूत बनेंगे। कुछ लोग अगर खुद का घर बनाना चाहते हो तो ये आपकी wish puri hogi. नंबर ट्वेंटी एट कुछ खास हो सकता है। आप बहुत क्रिएटिव हो, आपको अपनी क्रिएटिविटी का इस्तेमाल करना चाहिए और अब और ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना है, रुकना नहीं है, जो कुछ भी आप पाना चाहते हो उसकी तरफ बढ़ना है आपको। देखो गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि आपको खुद के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आने की ज़रूरत तो है ही, लेकिन आपके ज़िंदगी में भी बहुत बदलाव आने वाले हैं। मुझे यहाँ पर कुछ लोग ऐसे दिखाई दे रहे हैं जो बहुत ज़्यादा सैक्रिफाइस करते हो अपनों के लिए, भाई बहन के लिए सैक्रिफाइस कर दिया, माँ बाप के लिए सैक्रिफाइस कर दिया, ऐसे कैसे चलेगा? तो आप खुद के लिए कब जियोगे? हमेशा दूसरों के लिए सैक्रिफाइस करते रहोगे तो अपने बारे में कब सोचोगे? तो मैं ये नहीं कहती कि आपको उनकी कदर नहीं करनी है, आप, मैं ये नहीं कहती कि आपको अपने भाई बहन के लिए कुछ करना नहीं है, लेकिन उनके साथ साथ आपको खुद के बारे में भी सोचना है, सेल्फ love भी करना है आपको, ठीक है। और क्या है? ओके, तो यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि आप रीयूनियन के इंतज़ार में हो, आपका पार्टनर आपसे दूर है और आप चाहते हो रिकन्सिलेशन, तो ये भी आपकी wish कंप्लीट होने जा रही है और आपके ज़िंदगी में जो भी अंधेरा था वो ख़त्म होने वाला है। मिल्क एंड हनी, बहुत रोमांस आपकी ज़िंदगी में आने वाला है। जो भी ऐसी ख्वाहिश रखते हो तो डेफिनेटली अगर आप सिंगल हो तो आपके लाइफ में प्यार आएगा। अगर आप किसी से प्यार करते हो, वो इंसान वो इंसान अगर बिछड़ा है आपसे तो ये प्यार लौट कर आएगा आपकी ज़िंदगी में, ठीक है। और क्या है? It's up to you. कुछ बातें आपकी ज़िंदगी में ऐसी है कि जो सिर्फ आपके ऊपर डिपेंड है। अगर आप चाहोगे, आप करोगे तो होगा।
Look for a sign, आपको कुछ साइन मिल रहे हैं एंजल की तरफ से और आपको उन साइंस को देखना है, आपको बहुत ज़्यादा उससे हेल्प होगी, ठीक है। चूज अ न्यू डायरेक्शन। अगर आज तक आप किसी एक ही तरीके से मेहनत कर रहे हो, ठीक है, तो आपको चूज अ न्यू डायरेक्शन, कुछ नई दिशा में, ठीक है, कुछ ऐसा करना है जो पहले नहीं किया था। मतलब अगर आप कुछ पाना चाहते हो और एक ही दिशा में आप काम कर रहे थे तो कुछ अलग, कुछ नई दिशा में काम करो। जैसे कि अगर आप हार्डवर्क कर रहे थे तो सिर्फ हार्डवर्क नहीं करना है, आपको साथ साथ स्मार्ट वर्क भी करना है, ठीक है। तो ऐसे कुछ चेंजेस अगर आप लेकर आते हो, नई दिशा में जाते हो, तो आपके काम बनने वाले हैं, ठीक है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।